हेलो प्रेंट स्वागत है आप सब का एक बाद फिरते हैं हमारे विजन कुईक कमिश्टरी में तो आज का हमारा ठोक्पिक है कैसे मिलेगा कि जब हम एवरेज मार्स दिखेंगे पिछले कुछ सालों से तो बात करते हैं सबसे पहला हमारा जो बंपर टॉपिक है इससे 5.7 मार्स का पुछा गया है पिछले कुछ टाइम में तो यह बहुत ही इंपोर्टन बन जाता है केमिकल काइनेटिक्स यह भी इंपो पूसिस करें कि आप इन चैप्टर्स को पहले पढ़ें क्योंकि थोड़ी से काम्प्रिकेटर भी है तो समझने में भी थोड़ी सी दिक्कत होती है और उसके बाद एक ग्रैसियस इस्टेट और फिजिकल स्कॉपी यह इसमाल चैप्टर्स हैं बट वेरी मेजर अगर इन चैप्टर्स को पढ़ेंगे तो प्रती चैप्टर्स मुश्किल से आपको तीन दिन लगेंगे पढ़ते विए जबकि मांक्स कितने देते हैं लगवक्स साथ से आठ मांक्स का इन दोनों से पूश्च लिया जाता है तो यह हमारे इंपॉर्डन टॉपिक्स होगे यह बहुत ज़्यदा पूछा गया है कॉंटम से कम भी पूचा जाता है मैंने भी कॉंटम बहुत अच्छे से नहीं पढ़ा था क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम था नहीं और फिजिकल इस्प्रिक्टर यह बहुत छोटा चेप्टर है और बहुत ही जल्दी पूचने का तो आप यहां से भी देख सकते हैं कि टोटल लगवग थर्टी पॉइंट फॉट्वाइब फॉट्व मांस प्रूचा गया है सव मांस में से फिजिकल पॉर्षन में से तो फिजिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है और फिजिकल के बारे में एक तो चाहे हैं वह पीछे वाला वं बयक्वेचर बच्चा हो झा क्योंकिu कि अच्छी ょर्ष वां अनकषी की वे सबसे आसान क्योंकि आप जितना टाइम और गेंगे अगर उससे बहुत ही आधा टाइम अजरा फिजिकल में देंगे तो आप इसमें अच्छे हो सकते हैं क्योंकि फिजिकल में बिल्कुल हार्मूला बेस अवालात में हैं बिल्कुल पराबर नर्ट दिया होगा आपको आर पूछ लेगा यह पूछ लेगा इस टाइप से या फिर दो फार्मूलों को एक तरफ से कंभाइन संसाते हैं उनकी साहिटा से आप असानी से निकाल सकते हैं तो फिजिकल किया चैप्टर है आप अच्छे होते हैं तो पिशीकल में तो के वह से कुछ नहीं होता कर के वह आप देखेंगे तो आपका परिप्रसथ में फिल्स बीगारे तो बधर के एगुस्जर के बास बॉर्ण के बाद इसे करें की ता कुट्न करने के बाद लगाइग के डिश और इस चंड और यूनिय हुआ और फिर अगर आपकी यूनिट में अच्छे मांस आ गए तो आप यह समझ लीजिए कि आपका वह यूनिट त्यार हो गया तो अब दूसरी चीज यह है कि फार्मूलाज को याद करते चलें जो फार्मूला आते हैं क्योंकि अल्टिमेंटली खेल से फार्मूला का ही है कि थर्मोडानेक्स में कहां से कनक्टेड है एडियाबेटिक होगा एक्सपांसन होगा कंपरेशन होगा तो फार्मूलाज को अपनी तरफ से याद करने की ट्रिक्स बनाते चलें तो आपकी फिजिकल अच्छी हो जाएगी यह फार्मॉलाज तो उसके बाद सवाल का कैसे करना है यह सब एंपॉर्टन रखता है कि आस्टार कैसे करते हैं कुश्ट रीडिंग में कितने अच्छे है कि कुस्ट् legit का मतलब यह है क्या ही किहीं कि कि हमान कर रहें इutch से myś मेजर लुख रखते हैं है कि टो गत्री किसी से भी विस्टेक हो सकते हैं उसके बाद है कि इसमें परेशन एक इसा करेंगे जैन की परिंद करेंगे डीयिक्टलय इंपॉर्टन्ट है क्यूंकि अगर आपकी इसके प्रैक्टिस हो गी तो आप यह जान आ Gewाइगे तो इसकी वैलुई क्या रखें तो इसकी वैलुई मिलेगी या फिर लॉग में एलेर्ण रखना आ या फिर लॉग रखना है इस टाइप से तो इसके आप प्रेक्टिस कर सकते हैं इसके लिए एप आता है Google Play Store से गर्फेस कॉप अपने मोपाइल कोन में और जो भी आप करें तो उसी से करें तो आप किसी धीमिन में क्या होगी उसकी है पड़ जाए ही और उसमें क्या है कि आप अच्छे हो जाएंगे और आप से काम होंगी आप चाहें तो मैं इसका लिंक दे देंगा डिस्क्रिप्शन में तो वहां से भी आप क्लकुरसन मिश्टेक्स कम हो गई और फिजिकल में बात यह है कि आप चाहें जितने अच्छे हो जाएं फिजिकल में आप से गलतियां हो सकती है फिजिकल क्या है आपको मार्स दिलाएगा और आपके मार्स काटेगा इसलिए बहुत कुर्शिर बन जाता है क्योंकि अएंट ट हैं दूसरी आप कोई भी मान लिजिए हमने कोई कुश्चन यह लगाया किसी भी बुक से आपके कोई बुकलेट से तो उस कुश्चन के मार्स ना देखें अगर ऑप्सन दिये भी हैं तो आपसन ना देखें उस सवाल को अंध तक ले जाएं मतलब लास्ट तक ले जाएं अब फिर माने यह वैल्यू आई 2.45 फिर देखें कि ऑप्सन है या नहीं पहले सही ना देखें कि 2.45 है तो हम उससे आप से सॉल्व करेंगे आपका मोट्व यह होना चाहिए कि हम एनिटी की तरह सॉल्व कर रहे हैं कि हमें कुछ भी आप्सन हमें केवल उत्तर हमें निकालना है कि तो इस तरीके से आपको लाख तक ले जाना है हर एक डिजिट को चक करना है और यह भी चेकरना है कि कि इस आप कि बहुत फाđदा है तो अगर आप को आप को मांले जे ठीक है देए मिदिमें और दूसरी चीज़ आपको तो मैं तो चाहता हूं कि मतलब अगर आप मतलब अपनी तैयारी को अच्छा करना चाहते हैं तो कोसिच करें कि पंद्रा नॉवंबर तक स्लेवस खतम हो जाए कि स्लेवस खतम कि जिससे आपके पास पूरे-पूरे लगवाई धाई से तीन महिने हो कि पुश्चन प्रिट्स करने के और रिवीजन करने के क्योंकि उससे होता क्या है कि आप हर एक चीज़ पर अच्छी पकर बना पाएंगे आप इसलेवस जल्दी से जल्दी खतम करें और लगातार पढ़ते रहें और यह भी इंपॉर्टेंट है कि जैसे आप पांच घंटे ले रहे हैं तो कम से कम दो घंटे जरूर रिवीजन के लिए निकाले क्योंकि नहीं करेंगे तो आप भूलते जाएंगे फिर मानिजे आपने कोई पढ़ा मानिजे दस मही को आपने पढ़ा तो यह क्या है यह तो है और टाइम वेस्टिंग से बचना है तो आप लगबग पांच से दस दिन में हर चेप्टर को जो आप पढ़ रहे हैं उसको आप रिवाइज करते चलें क्योंकि इससे बहुत ही बड़ा आपको फाइदा होगा यह फिजिकल के लिए कुछ अच्छी बाते हो गई दूसरी चीज आगर आप आपके नंबर नहीं आ रहे है हैं इसमें तो आप कोई भी बुक से प्रेक्टिस कर सकते हैं या फिर आनलाइन बहुत कंटेंट बहुत सारे कुष्टन्स अबलेबल हैं कि वहां से आप जिल्क में चैनल कर लीजें उसमें मैं कि डालता रहता हूं तो वहां से भी आप कि द्निक द्रिप्सण में और वहां पर में फ्रेंटेंट तरियो बहुत करते हैं घट के लेकिन नेट के बzeit हो लगा सकते हैं तो यह तो होगी फिज्कल क्वेस्चिकिल कमेश्टिर की रहे प्रोप पूरे इंटार कमेस्ट़ी में इन स्राइट तो हमारा त्वालो केजिए अपने दूस्तोंमे वीडियो जुदू जरूर शायर करें हो सकता है इसे भी आपको फाइदा मिले आपके दूस्तों को फाइदा मिले और थैंक्स पर वाचिंग